हाय एवरीवन, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Welcome back to Deep's All in One channel. I hope you all are doing really well. शाम का टाइम है और लिविंग रूम की हालत आप देख सकते हैं, चारों तरफ कलर्स बिखरे पड़े हैं। और ये कार्डबोर्ड बॉक्स था जिसका अद्वी ने बनाया है अपना एक डेन, और इसमें बहुत सारी उन्होंने डेकोरेशन की है, ड्राइंग की है और कुशन्स वगैरह लगा के बड़ी कोजी सी उन्होंने अपनी डेन यहाँ पर बनाकर तैयार कर दी है। और ये वीडियो जो है वो ईस्टर से पहले की है, तो उन्होंने सारी ईस्टर की डेकोरेशन की है इसमें। And this is Advika's secret den, और इसमें ईस्टर एग्स बना दिए हैं और ईस्टर का क्रॉस भी बनाया है, डायमंड्स बनाए हैं, रैबिट बनाया है। और अगले दो तीन दिन तक हम लोगों को बिल्कुल इजाज़त नहीं थी कि हम इसको यहाँ से मूव करें, और रात को जितने भी उनके टैडीज़ थे वो सब इसी के अंदर सोए हैं। तो बच्चों की इमेजिनेशन होती है, उनकी क्रिएशन है कि उसने सोच कर ये सारी चीज़ें बनाई कि ईस्टर पे क्या होना चाहिए, सनी वेदर हो, प्लांट्स हो, चिकन बनाया छोटा सा, रैबिट बनाया। तो जो वो करती है हम उसको <laughs> करने देते हैं, बहुत अच्छा लगता है जब वो फाइनली जो आउटकम आता है। और अब मैं आई हूँ किचन में और यहाँ पर बन रही है हमारी शाम की चाय। साथ ही हस्बैंड थोड़ी सी ग्रोसरी लेकर आए थे, जिस जिस चीज़ों की ज़रूरत थी बस वही शॉप की है। और ये है रेडीमेड पनीर, शगुन का है, अच्छा है, थोड़ा सा बॉईल करना पड़ता है। और ये हैं फ्रोज़न पराठे, प्लेन पराठे हैं ये, और रोल्स वगैरह बनाने के लिए बड़े अच्छे रहते हैं। नॉर्मली तो यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी मैं फ्रीज़र में रखती हूँ, कभी एकदम से ज़रूरत पड़ जाए। फ्रोज़न पीस मंगाई हैं, ख़त्म हो रही थी, और साथ ही फ्रोज़न भिंडी है यहाँ पर होल, और जिंजर है, लेटस है, आलू, प्याज, ये मोस्टली आते ही हैं एक दो हफ्ते बाद। और साथ में यहाँ पर हैं सीडेड बर्गर बन, मेरा बर्गर बनाने का प्लान है जल्दी ही, और आपके साथ रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। और यहाँ पर दो पैकेट हैं टमाटर के, और एक जो है वो सैलेड टमाटोज़ का है जो सैलेड के साथ खाया जाता है। और इसके बाद है यहाँ पर बेल पेपर, कैप्सिकम्स, कुकम्बर है सैलेड के लिए, और साथ ही हैं ये चीज़ स्लाइसेस जो बर्गर में भी यूज़ आएंगी और सैंडविच वगैरह में भी यूज़ हो जाती हैं। मिक्स्ड बीन सैलेड्स हैं, इसकी सैलेड भी हम बनाकर खा लेते हैं और ये बर्गर में भी जाती है। शुगर मंगाई है और साथ है ग्रीक स्टाइल योगर्ट। और ये कुछ चीज़ें जो हैं गेस्ट आने वाले हैं घर पर, तो उन लोगों के लिए हैं, आज नहीं वीकेंड पर प्रोग्राम है।
और यहाँ पर है दूध। तो ये सारी चीज़ें आज वो लेकर आए थे, तो सोचा चलिए आप लोगों के साथ भी शेयर कर लेती हूँ, आप लोगों को दिखा देती हूँ। और इसके बाद हम चाय वगैरह पियेंगे और चाय पीकर फिर हम आए हैं ऊपर। मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि अद्वी के इस बार के बर्थडे के जो ग्रीटिंग कार्ड्स हैं वो रखे हुए हैं, उनकी जगह नहीं मिल रही थी कि कहाँ टांगे, तो फिर सोचा कि यहीं पर एक और रो बना देते हैं, यहाँ पर टांग देते हैं। और मुझे इसके लिए हस्बैंड का ही वेट करना पड़ा क्योंकि काफ़ी ऊंचाई पर है, मेरा तो हाथ जाता नहीं है। और I am kind of person जिसे स्टेप स्टूल पर चढ़ते हुए भी <laughs> डर लगता है, मुझे चक्कर आने लगते हैं। इंडिया में थी तो मैं कभी घर के पंखे जो हैं वो मैं साफ़ नहीं कर पाई क्योंकि मैं चढ़ ही नहीं पाती थी, मैं उससे पहले ही मेरा सर चकराने लगता था। तो सारी हेल्प उन्होंने ही की है, सारी चीज़ें उन्होंने लगाई हैं, तो all credit goes to him. और बहुत अच्छे से उन्होंने ये डेकोरेट कर दिया है। और बच्चों के बर्थडे के कार्ड है कहाँ फेंके, तो इसीलिए मैंने एक और रो बना दी है और साथ में ये लाइट लगा दी, तो बहुत ही प्यारा लग रहा है, सुंदर लगता है ये शाम के टाइम। इसके बाद अब मैं आई हूँ किचन में अपना डिनर की थोड़ी सी प्री प्रेप करने के लिए। टाइम है कभी अभी तो डिनर बनाने में, लेकिन थोड़ी सी तैयारी जो है वो मैं पहले ही करके रख लेती हूँ, उससे फिर इजी रहता है। और यहाँ देख सकते हैं आपके कबर्ड बंद करते हुए मुझे एक निशान दिखाई दिया, तो मैंने कपड़ा उठाकर पहले उसे साफ़ किया, बाकी काम छोड़कर। और मेरी ये आदत बहुत ज़्यादा मुझे परेशान करती है, इवन फ्रेंड्स के घर जाकर भी <laughs> मैं कई बार मुझे कुछ दिख जाए तो मैं पहले साफ़ करने बैठ जाती हूँ और सब लोग के चलो हो गई शुरू ये तो। तो दालें मैंने निकाली हैं यहाँ पर जो मुझे बनानी है, साथ ही राइस जो है वो भी मैंने निकाल कर रख दिया है। इन सारी चीज़ों को मैं वॉश कर दूँगी अच्छे से। और दाल जो है वो मैं मिक्स बनाने वाली हूँ। प्लान तो था मूंग मसूर की दाल बनाने का, लेकिन अद्वी जो है वो मूंग मसूर की दाल कम खाती है, तो थोड़ी सी मैंने उड़द की दाल ली है इसमें। और उड़द की दाल को माश की दाल भी कहते हैं, कुछ लोगों को उड़द नाम नहीं पता होता है तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं। और एक एक चमचा जो है मैंने यहाँ पर मूंग और मसूर की दाल ली है। मूंग की दाल छिलके वाली है, मसूर की दाल बिना छिलके वाली स्प्लिटेड है। तो वो सारी दालें जो हैं मैंने एक एक चमचा इसमें ले ली हैं। और जिन बच्चों को कुछ दालों का टेस्ट पसंद नहीं आता, आप उस दाल में उन बच्चों की फेवरेट दाल जो होती है आप वो मिक्स कर दें तो उनको उसका टेस्ट अच्छा लगेगा। और ये ऐसी टिप्स ट्रिक्स हैं जो एक माँ जो है वो टाइम के साथ सीख ही जाती है कि अपने बच्चों को किस तरह से उनको सारी चीज़ें खिलाती हैं, जो उनको पसंद हो वो चीज़ आप उसमें डाल दें और उसके बाद जो बाकी चीज़ें होती हैं उसमें लपेट कर मिला कर <laughs> आप उनको खिला दें। साथ ही मैं यहाँ पर सब्ज़ी के लिए तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक बिग साइज़ का अनियन लिया है, दो बिग साइज़ के टमाटोज़ हैं, एक ग्रीन चिली है, दो क्लोव्स गार्लिक की हैं, लहसुन की, और थोड़ा सा अदरक लिया है मैंने, और एक मैंने बिग साइज़ का ऑबर्जिन लिया है, बैंगन। और बैंगन छोटे भी मिल जाते हैं कई बार यहाँ, लेकिन जो ये बड़े साइज़ के आते हैं ये वाले काफ़ी फ्रेश होते हैं, तो हम मोस्टली यही लेकर आते हैं। तो सारी चीज़ों को मैं अच्छे से पील कर लूँगी, इसके बाद इनको मैं वॉश करूँगी। और बैंगन को छीलते हुए मैं इसकी स्किन को पूरा नहीं उतारूँगी, मैं इसको थोड़ा-थोड़ा उतारूँगी। लाइक जब मैं बैंगन की सब्ज़ी बनाऊँ तो उसमें थोड़ी सी स्किन आनी चाहिए, तो मैंने इस तरह से रैंडमली इसको पील किया है। इसके बाद मैं इनको अच्छे से वॉश कर लूँगी। मीनवाइल मैंने सोचा कि चलिए आज SHEIN से एक पैकेट आया था तो वो आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। तो चार पांच आइटम्स लिए हैं मैंने और इन सब के लिंक जो हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। अगर कोई कूपन कोड हुआ मेरे पास तो मैं वो भी मेंशन कर दूंगी, तो मेक श्योर कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें। जो सबसे पहला आइटम मैंने लिया है वो है ये ग्रीन कलर का एक टॉप और ऊपर इसमें शोल्डर पे नेट लगी हुई है, नीचे फ्रिल है और जो इसकी बाजू है वो काइंड ऑफ बेल स्लीव्स हैं और बहुत ही अच्छा इसका लुक आता है। डिफरेंट डिफरेंट कलर्स अवेलेबल हैं, तो जो कलर आपको पसंद आए वो आप ले सकते हैं। मेरे पास इस कलर का कोई टॉप नहीं था तो इसलिए मैंने इस कलर का टॉप लिया है। नेक्स्ट मैंने लिया है ये एक जंप सूट और इसका कलर भी बहुत प्यारा है और इसका पैटर्न भी बहुत प्यारा है और इसकी फिटिंग भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी आई है। और मैं हमेशा कोशिश करती हूँ इस तरह की चीज़ें जिसमें एकदम से फ्रंट से टमी दिखाई दे तो उसमें आप बिजी पैटर्न लें, तो उससे आपकी जो टमी होती है वो हाइड हो जाती है। और I think इसमें भी कलर्स अवेलेबल हैं, आप कोई और कलर भी ले सकते हैं, लेकिन इसका ये कलर बहुत प्यारा है। इसके बाद जो नेक्स्ट आइटम मैंने लिया है वो है ये ब्लू कलर की बहुत ही प्यारी सी ड्रेस जिसमें ऊपर नेट के ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। सब कुछ सही है इस ड्रेस का, बस ये कि एक दो एम्ब्रॉयडरी के धागे निकले हुए हैं। दूसरा जो इसके अंदर अस्तर लगा हुआ है वो बहुत ढीला सिला हुआ है और साइड से तो वो इतना ढीला है कि अंदर आप अगर स्लिप पहनेंगे या फिर आपकी जो ब्रा होती है तो वो साइड से मे बी दिख सकती है और फिर वो डिसेंट नहीं लगेगी। तो इसीलिए मैंने इस ड्रेस को एक श्रग के साथ पेयर अप किया है। तो अगर आप बिना श्रग के पहनेंगे तो I don't think so कि ये अच्छी लगेगी, लेकिन श्रग के साथ ये बिल्कुल परफेक्ट जा रही है। बाकी इसमें सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक हैं और ये काफ़ी लॉन्ग ड्रेस है, लाइक बिल्कुल नीचे तक तो नहीं है लेकिन हाँ लॉन्ग ड्रेस है। इसके बाद जो नेक्स्ट आइटम मैंने लिया है वो है ये एक ट्रैक सूट या फिर नाइट सूट भी आप इसको बोल सकते हैं और बहुत कंफर्टेबल है, कपड़ा बहुत अच्छा है, सुबह को योगा के लिए, जॉगिंग जाने के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। और जो इसका ट्राउज़र है उसमें भी ये डबल पैटर्न लगा हुआ है एनिमल प्रिंट का और वाइट कलर का, तो बहुत ही स्मार्ट सा लुक ये देता है। और मैं ऑलरेडी इसको पहन भी चुकी हूँ, बहुत ही कंफर्टेबल है, इलास्टिक वगैरह सब बहुत अच्छी है इसकी। और जो फाइनल आइटम मैंने लिया है वो है ये एक लेगिंग और इसमें कलर जो है वो कुछ पर्पल टाइप आ रहा है, लेकिन ये ब्लैक कलर की लेगिंग है और साइड में इसमें जो है ये वाला पैटर्न है। इसको आप एज ए जीन्स की तरह भी पहन सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूँगी कि आप इसके साथ लॉन्ग टॉप पहनें क्योंकि कपड़ा थोड़ा हल्का रहता है तो फिर आपके कर्व्स वगैरह इसमें दिखाई देते हैं। तो लॉन्ग टॉप पहनें जो आपकी बॉटम्स वगैरह को कवर अप कर दे, तो बाकी कंफर्टेबल बहुत ज़्यादा है ये। और अब मैं फिर से आ गई हूँ किचन में और अब मैं बनाना शुरू करूँगी अपना डिनर। पैन चढ़ाया है मैंने और थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है उसमें और जैसे ही ऑयल गर्म हुआ है उसमें मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया है, क्यूमिन सीड्स। इसके बाद जो अनियन मैंने पील करके रखी थी उसको मैं स्लाइस करके इसमें डाल दूँगी। और आप चाहें तो पहले से पील करके कट करके रख सकते हैं, बट मुझे आदत होती है मैं कर लेती हूँ इसी तरह से। और इसमें लंबी लंबी प्याज जो हैं वो इसी तरह से काट कर डाली जाती हैं, तो मुझे ये ज़्यादा इजी लगता है कि जब तक तेल गर्म हो रहा है तब तक अपना प्याज को छील लो और उसके बाद इस तरह से काट के डाल लो। और हल्का सा ही प्याज के जो किनारे हैं वो आपके ब्राउन हो, उस टाइम पर आप इसमें धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर आधा आधा चम्मच ऐड कर दें और उनको बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही आप इसमें यहाँ पर जो टमाटर हमने पील करके वॉश करके रखे थे आप वो काट कर इसमें डाल दें छोटे-छोटे टुकड़े करके। पहले भी आप काट कर रख सकते हैं और इस तरह भी काट सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को फिर आप अच्छे से सौटे कर लें, चला दें और फिर आप इसमें थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल दें। आप हॉट रेड चिली भी डाल सकते हैं, जैसा आपका टेस्ट हो। साथ ही जो ग्रीन चिली थी वो मैंने मोटी मोटी काट के डाल दी है और सॉल्ट भी डाल दिया है ताकि टमाटर जो हैं वो अच्छे से गल जाएं। इसके बाद आप हीट को थोड़ा सा कम कर दें, कहीं ऐसा ना हो मसाला जल जाए, और फिर आप इसको कवर करके रख दें। और थोड़ी ही देर बाद आप देखेंगे कि ये हल्के से गलने लगे हैं। फिर आप इसमें जिंजर गार्लिक की जो फ्रोज़न क्यूब है मैंने वो ऐड कर दी है और उसकी रेसिपी ऑलरेडी चैनल पर है, मैं लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। दो घूंट मैंने यहाँ पर पानी डाला है ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से गल जाएं, बिल्कुल एक जान हो जाएं। और उसके बाद मैं इन चीज़ों को अच्छे से ढक के रख दूंगी एक मिनट के लिए। और फिर मैंने जब इसका लिड उतारा है तो सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। इनको अब मैं अच्छे से बिल्कुल मैश कर दूँ स्पैचुला की तरह, तो बिल्कुल आपका ऐसा थिक सा जो मसाला है वो बनकर तैयार होगा, जैसे आपने पीस के बनाया हो। और जो बैंगन है वो मैंने इस तरह से काट लिया था क्यूब्स में और वो मैं अब इसमें शामिल कर दूंगी। आलू मैं अभी ऐड नहीं करूंगी, आलू मैं बाद में ऐड करूंगी क्योंकि बैंगन का एक डिफरेंट सा टेस्ट होता है। अगर आप आलूओं को साथ ही डाल देंगे तो वो बैंगन का जो टेस्ट होता है वो आलूओं में चला जाता है और बहुत ही अजीब सा टेस्ट आता है फिर। साथ ही यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर चढ़ाया है, उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है और थोड़ा सा मैंने उसमें घी डाला है दाल के लिए। और जैसे ही वो चीज़ें गर्म हुई हैं मैंने उसमें थोड़ा सा हींग डाला है और जैसे ही हींग मेरा भुना है उसमें मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया है, क्यूमिन सीड्स। और इसके बाद जैसे ही जीरा हमारा अच्छे से भुनेगा, मैंने ग्रीन चिली और जिंजर गार्लिक बिल्कुल बारीक बारीक काट के रखा था वो मैं इसमें डालूंगी। और इसको बहुत ज़्यादा आपको नहीं भूनना है, नहीं तो जले हुए गार्लिक की फिर स्मेल आने लगती है। और साथ ही आप इसमें धनिया powder, red chilli powder, turmeric powder add कर दें और जैसे ही वो चीज़ें भुने आप इसमें दाल को शामिल कर दें। तो बिना प्याज टमाटर के जो है ये दाल बनती है, लेकिन इसमें जिंजर गार्लिक डालना बहुत बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ कोई टेस्ट नहीं आएगा। फिर आप इसमें दाल को डाल दें, पानी डाल दें। तो मैंने यहाँ पर तीन चमचे दाल ली थी तो मैंने ढाई कप यहाँ पर पानी डाला है। एक चम्मच मैंने यहाँ पर सॉल्ट डाला है और इसके बाद मैं इनको प्रेशर कुक कर दूंगी हाई फ्लेम पर एक विसल आने तक। और मीनवाइल हम अपने जो बैंगन हैं उनको भी चेक कर लेते हैं। तो हमें इन बैंगन को बिल्कुल अच्छे से कुक करना है। इन बैंगन का जो अपना पानी है वो सारा पानी आपका ड्राई हो जाना चाहिए। अगर थोड़ा भी पानी इनका रहेगा तो फिर आपके जो आलू हैं वो मज़ेदार नहीं बनेंगे, आलूओं का अपना कोई टेस्ट नहीं रह जाएगा। तो यहाँ पर पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है, तो मैंने यहाँ पर पटेटोज़ जो हैं वो ऐड कर दिए हैं। और पानी वगैरह अब हमें ऊपर से कुछ भी नहीं डालना है। जो आलू हैं वो अपने दम पर अपने आप ही पकेंगे। बस आप जो बैंगन हैं उनको अच्छे से खुश्क कर लें, अच्छे से कुक कर लें। और उधर जो है दाल भी पक रही है मेरी और इधर सब्जी जो है वो भी पक रही है। दाल में विसल आ गई है तो मैंने हीट को मीडियम कर दिया है।
उधर मैंने राइस भी रख दिए हैं बॉयल होने के लिए और राइस भी मेरे साथ साथ होने लगेंगे। दाल को भी थोड़ी देर हो गई थी तो मैंने एक विसल और लगाकर उसको बंद कर दिया है। अब इधर जो सब्जी है मेरी उसको मैं बीच बीच में चलाती रहूँगी क्योंकि इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं है, तो आप बीच बीच में इसको चलाते रहें, कहीं ऐसा ना हो कि वो नीचे से लग जाए। और इधर डो जो है मेरा वो भी बिल्कुल तैयार है रोटी के लिए। और यहाँ पर आलू जो है वो अच्छे से गल चुके हैं। इस पर मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है, हरा धनिया डाला है। इसके बाद आप इन चीज़ों को अच्छे से मिला दें और आपकी जो सब्जी है वो बिल्कुल तैयार है। आलूओं का अपना टेस्ट है और बैंगन का अपना टेस्ट है और बहुत टेस्टी ये सब्जी बनती है। इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। और सब्जी मेरी तैयार हो चुकी है, दाल मेरी बिल्कुल तैयार है, चावल भी बन चुके हैं और अब बारी है फुलके बनाने की। तो बस मैंने यहाँ पर रोटियाँ जो हैं वो बेलना शुरू कर दिया है और गरम-गरम रोटी बनाकर मैं इन लोगों को खिलाऊंगी। और ये है हमारी आज की थाली, फुल्का, दाल, Aloo Baingan की यमी सी सब्जी। जो लोग Aloo Baingan नहीं भी खाते होंगे, अगर आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे तो I am sure उन लोगों को भी ये बहुत पसंद आएगी, क्योंकि इसमें जो आपके आलू हैं वो कसैले नहीं होते हैं, वो अलग सा टेस्ट नहीं आता है उनमें बैंगन का। सैलेड है थोड़ी सी और राइस हैं, तो बहुत ही अच्छी ये थाली बन के तैयार हुई थी और हस्बैंड ने बहुत अच्छे से <laughs> सजा के भी रखी थी। और उस दिन मेरा जो था वो खाना खाने का कोई बहुत ज़्यादा मन नहीं था, तो हम लोग जो थे वो बस साथ ही खाने लगे। तो मेरा थोड़ा सा ही मैंने आई थिंक आधी रोटी के करीब खाया होगा। कई बार ऐसा होता है कि शाम को चाय जब हम लेट पीते हैं, उसके साथ स्नैक्स वगैरह ले लेते हैं, तो फिर शाम के खाने का कई बार मन नहीं करता है। और जब एकदम से वेदर चेंज हो, एकदम से गर्मी आ जाए, तो कई बार खाना जो है वो ऐसा लगता है कि बस रात का खाना तो छोड़ ही दो। तो उस दिन कुछ ऐसी ही हालत थी। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, शायद उनको भी कोई टिप्स, कोई रेसिपी पसंद आ जाए। अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि आपको सारे फ्यूचर नोटिफिकेशंस मिलें और आप मेरी वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। और अनइंटेंशनली आज जो है हम एक साथ एक ही थाली में खाना खा रहे थे और कहते हैं इस तरह से साथ खाना खाने से प्यार बहुत ज़्यादा बढ़ता है। तो आ, मौका ना छोड़ें, जब भी मौका मिले इस तरह से साथ बैठकर एक ही थाली से खाना खाएं, प्यार बढ़ाएं आपस में और लाइफ को एंजॉय करें। तो yes, let's meet again on your own Deep's All in One channel. Thank you so much for watching. You can also follow me on Facebook, Instagram and Twitter. All the IDs are in the description box. See you later, guys. Lots of love to you all. Bye bye. Take care.